नमस्कार मैं हूँ दिवांजनी मोहित्रा सिमर बनकर घर घर में अपनी पहचान बनाने वाली दिपिका ककर ने फाइनली बिग बॉस 12 का खिताब अपने नाम कर लिया है जब दिपिका ने शो में एंट्री की थी तब हर किसी को पूरी उम्मीद थी कि दिपिका फाइनल तक जरूर जाएंगी लेकिन वो इस शो को जीत पाएंगी ये किसी ने नहीं सोचा था जहां एक तरफ फैंस दिपिका के विनर बनने से नाराज हैं वहीं दूसरी तरफ पिछले सीजन की विनर शिल्पा ने भी दिपिका के विनर बनने पर उनका जम कर मजाग बनाया है अब लीजे दिपिका के फैंस को शिल्पा की बाते इतनी चुप गई है कि उन्होंने भाबी जी की जम कर वाट लगाई है यू कहें कि सोशल मीडिया पर शिल्पा शिंदे को जम कर खरी खोटी सुनाई है तो चलिए इंतजार किस बात का दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स शिल्पा जी आपको अपने सीजन में घमंड नहीं था लेकिन आपको हद से जादा इस सीजन में घमंड था कि स्री जीतेगा कहते हैं ना कि अंत में घमंडी का सर नीचे At least she won the show with dignity and grace And yeah not only trophy but she won millions of hearts too Yes she was the kitchen queen but the lioness of tasks too जिस show को जीता उसी show के बारे में ऐसी वाहियार बात छी कितना गिरोगी और तुम घटिया औरत Such statements from you, get a life, move on तो देखा आपने देपिका के fans ने शिल्पा को घटिया औरत बता डाला है बता दें कि पिछले सीजन में शिल्पा ने हीना को हरा कर Big Boss 11 की सोफी अपने नाम की थी और Big Boss 12 में वो श्री को शुरू से ही सपोर्ट कर रही थी खेरब जो भी हो वैसे कहना गलत नहीं होगा कि शिल्पा को दिपिका का मजाग बनाना उन्हीं पर भारी पड़ गया बल देखने वाली बात तो अब ये होगी कि शिल्पा खुद के बने मजाग पर कैसे रियाक करती है आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉल्स से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ